ओम शांति। आज है 18 अप्रैल 2020 की साकार मुरली। पहले एक नज़र आज की मुख्य पॉइंट्स पर। बाबा ने कहा, मैं आया हूँ पतितों को पावन बनाने। अब इस पतित दुनिया से तुम्हारा वैराग्य होना चाहिए। तुम आत्माओं के अंदर बाप के लिए प्यार है, रिगार्ड है, क्योंकि तुम बाप को जानते हो। बाकी तो सारी दुनिया इस समय बाप से विपरीत बुद्धि है। बाप की महिमा और श्री कृष्ण की महिमा का कॉन्ट्रास्ट सबको बताना है, ताकि मनुष्य समझ जाएं कि गीता ज्ञानदाता श्री कृष्ण नहीं शिव बाबा हैं। अगर यह बात वो स्वीकार कर लें तो समझो तुमने जीत पहन ली। फिर कहा, भक्ति मार्ग में तुम जो आपघात करते आए हो वह तो जैसे अपने साथ तुमने शत्रुता की है, अब अपने साथ मित्रता करो, अर्थात पावन बनकर बाप से पूरा वर्षा लो, उनकी श्रीमत पर चलते रहो। यहाँ तुम बाप के पास आए हो देवता बनने, अब अच्छे कर्म करेंगे तो दूसरे जन्म में तुम्हें अच्छा फल मिलेगा। बाबा ने कहा, तुम जितना बाप की याद में रहेंगे उतनी आत्मा की लाइट बढ़ती जाएगी, आत्मा पवित्र बन जाएगी। अगर याद नहीं किया और कोई विकर्म कर लिया तो लाइट कम हो जाएगी। तुम्हारी यह है पढ़ाई, अंत तक चलती रहेगी। पढ़ाई बंद हुई तो विनाश हो जाएगा। तुम्हारा विचार सागर मंथन सदा चलता रहना चाहिए। आज बाबा ने हमें अपनी जीवन कहानी लिखने को भी कहा है। बचपन से लेकर अब तक जो भी पाप हुए हैं वे सब आज बाबा को लिख कर बताने हैं। फिर कहा, तुम्हारी यह लाइफ तो बहुत वैल्यूएबल है, अमूल्य है, क्योंकि इस समय तुम औरों का भी जीवन श्रेष्ठ बनाने की सर्विस करते हो। ऐसी सर्विस तो लक्ष्मी नारायण भी नहीं करते। वास्तव में तुम हो सच्चे सच्चे वैष्णव। तुम्हारा खान पान भी वैष्णव, और फिर पहले नंबर के विकार में तो तुम वैष्णव हो ही। और लास्ट में बाबा कहते, अब तुमको दैवी गुण धारण करने हैं, किसको भी दुख ना दो, कोई को उल्टा सुल्टा रास्ता बताकर उनका सत्यानाश नहीं करो। सबको एक ही बात समझाओ कि बाप और वर्षे को याद करो। और आज साप्ताहिक कोर्स का दूसरा दिन है, जिसमें हम जानेंगे भगवान कौन है और तीन लोक कौन कौन से हैं। यह परमात्म परिचय का लेसन जरूर सुने और दूसरों के साथ भी जरूर शेयर करें। अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार, मीठे बच्चे, इस पुरानी पतित दुनिया से तुम्हारा बेहद का वैराग्य चाहिए, क्योंकि तुम्हें पावन बनना है। तुम्हारी चढ़ती कला से सबका भला होता है।
प्रश्न, कहा जाता है आत्मा अपना ही शत्रु अपना ही मित्र है, सच्ची मित्रता क्या है? उत्तर, एक बाप की श्रीमत पर सदा चलते रहना, यही सच्ची मित्रता है। सच्ची मित्रता है एक बाप को याद कर पावन बनना और बाप से पूरा वर्षा लेना। यह मित्रता करने की युक्ति बाप ही बतलाते हैं। संगम युग पर ही आत्मा अपना मित्र बनती है। गीत, तूने रात गवाई सो के, दिन गवाया खाए, हीरा जन्म अनमोल रे मानव, कोड़ी बदले जाए। ओम शांति। यूं तो यह गीत हैं भक्ति मार्ग के। सारी दुनिया में जो गीत गाते हैं, वो शास्त्र पढ़ते हैं, तीर्थों पर जाते हैं, वह सब है भक्ति मार्ग। ज्ञान मार्ग किसको कहा जाता है, भक्ति मार्ग किसको कहा जाता है, यह तुम बच्चे ही समझते हो। वेद शास्त्र उपनिषद आदि ये सब हैं भक्ति के। आधा कल्प भक्ति चलती है और आधा कल्प फिर ज्ञान की प्रालब्ध चलती है। भक्ति करते करते उतरना ही है। चौरासी पुनर्जन्म लेते नीचे उतरते हैं, फिर एक जन्म में तुम्हारी चढ़ती कला होती है। इसको कहा जाता है ज्ञान मार्ग। ज्ञान के लिए गाया हुआ है एक सेकंड में जीवन मुक्ति। रावण राज्य जो द्वापर से चला आता है वह खत्म हो फिर राम राज्य स्थापन होता है। ड्रामा में जब तुम्हारे चौरासी जन्म पूरे होते हैं तब चढ़ती कला से सबका भला होता है। ये अक्षर कहाँ न कहाँ किसी शास्त्रों में हैं। चढ़ती कला सर्व का भला, सर्व की सदगति करने वाला तो एक ही बाप है ना। संन्यासी उदासी तो अनेक प्रकार के हैं, बहुत मत मतांतर हैं। जैसे शास्त्रों में लिखा है कल्प की आयु लाखों वर्ष। अब शंकराचार्य की मत निकली दस हजार वर्ष। कितना फर्क हो जाता है। कोई फिर कहेगा इतने हजार। कलयुग में है अनेक मनुष्य, अनेक मतें, अनेक धर्म। सतयुग में होती ही है एक मत। यह बाप बैठ तुम बच्चों को सृष्टि के आदि मध्यंत की नॉलेज सुनाते हैं। इस सुनाने में भी कितना समय लगता है, सुनाते ही रहते हैं। ऐसे नहीं कह सकते पहले क्यों नहीं यह सब सुनाया। स्कूल में पढ़ाई नंबरवार होती है। छोटे बच्चों को ऑर्गन्स छोटे होते हैं तो उनको थोड़ा सिखलाते हैं। फिर जैसे जैसे ऑर्गन्स बड़े होते जाएंगे बुद्धि का ताला खुलता जाएगा।
पढ़ाई धारण करते जाएंगे। छोटे बच्चों की बुद्धि में कुछ धारणा हो न सके। बड़ा होता है तो फिर बैरिस्टर जज आदि बनते हैं। इसमें भी ऐसे हैं। कोई की बुद्धि में धारणा अच्छी होती है। बाप कहते हैं मैं आया हूँ पतित से पावन बनाने, तो अब पतित दुनिया से वैराग्य होना चाहिए। आत्मा पावन बने तो फिर पतित दुनिया में रह ना सके। पतित दुनिया में आत्मा भी पतित है, मनुष्य भी पतित है। पावन दुनिया में मनुष्य भी पावन, पतित दुनिया में मनुष्य भी पतित रहते हैं। यह है ही रावण राज्य, यथा राजा रानी तथा प्रजा। यह सारा ज्ञान है बुद्धि से समझने का। इस समय सभी की बाप से है विपरीत बुद्धि। तुम बच्चे तो बाप को याद करते हो, अंदर में बाप के लिए प्यार है, आत्मा में बाप के लिए प्यार है, रिगार्ड है, क्योंकि बाप को जानते हैं। यहाँ तुम सम्मुख हो, शिव बाबा से सुन रहे हो। वह मनुष्य सृष्टि का बीज रूप, ज्ञान का सागर, प्रेम का सागर, आनंद का सागर है। गीता ज्ञान दाता परम पिता त्रिमूर्ति शिव परमात्मा वाच। त्रिमूर्ति अक्षर जरूर डालना है, क्योंकि त्रिमूर्ति का तो गायन है ना। ब्रह्मा द्वारा स्थापना तो जरूर ब्रह्मा द्वारा ही ज्ञान सुनाएंगे। कृष्ण तो ऐसे नहीं कहेंगे कि शिव भगवानुवाच। प्रेरणा से कुछ होता नहीं, ना उनमें शिव बाबा की प्रवेशता हो सकती है। शिव बाबा तो पराये देश में आते हैं, सतयुग तो कृष्ण का देश है ना। तो दोनों की महिमा अलग-अलग है। मुख्य बात ही यह है, सतयुग में गीता तो कोई पढ़ते नहीं, भक्ति मार्ग में तो जन्म जन्मांतर पढ़ते हैं, ज्ञान मार्ग में तो वह हो ना सके। भक्ति मार्ग में ज्ञान की बातें होती नहीं। अभी रचता बाप ही रचना के आदि मध्यंत का ज्ञान देते हैं। मनुष्य तो रचता हो ना सके, मनुष्य कह ना सके कि मैं रचता हूँ। बाप खुद कहते हैं मैं मनुष्य सृष्टि का बीज रूप हूँ, मैं ज्ञान का सागर, प्रेम का सागर, सर्व का सद्गति दाता हूँ। कृष्ण की महिमा ही अलग है। तो यह पूरा कॉन्ट्रास्ट लिखना चाहिए, जो मनुष्य पढ़ने से झट समझ जाएं कि गीता का ज्ञान दाता कृष्ण नहीं है। इस बात को स्वीकार किया तो यह तुमने जीत पहनी।
मनुष्य कृष्ण के पिछाड़ी कितना हैरान होते हैं, जैसे शिव के भक्त शिव पर गला काट देने को तैयार हो जाते हैं। बस हमको शिव के पास जाना है, वैसे वह समझते हैं कृष्ण के पास जाना है, परंतु कृष्ण के पास जा न सके। कृष्ण के पास बलि चढ़ने की बात नहीं होती है, देवियों पर बलि चढ़ते हैं, देवताओं पर कभी कोई बलि नहीं चढ़ेंगे। तुम देवियां हो ना, तुम शिव बाबा के बने हो तो शिव बाबा पर भी बलि चढ़ते हैं। शास्त्रों में हिंसक बातें लिख दी हैं। तुम तो शिव बाबा के बच्चे हो, तन मन धन बलि चढ़ाते हो, और कोई बात नहीं, इसलिए शिव और देवियों पर बलि चढ़ाते हैं। अब गवर्नमेंट ने शिव काशी पर बलि चढ़ाना बंद कर दिया है। अभी वह तलवार ही नहीं है। भक्ति मार्ग में जो आप घात करते हैं वह भी जैसे अपने साथ शत्रुता करने का उपाय है। मित्रता करने का एक ही उपाय है जो बाप बतलाते हैं, पावन बनकर बाप से पूरा वर्षा लो, एक बाप की श्रीमत पर चलते रहो, यही मित्रता है। भक्ति मार्ग में जीवात्मा अपना ही शत्रु है, फिर बाप आकर ज्ञान देते हैं तो जीवात्मा अपना मित्र बनती है। आत्मा पवित्र बन बाप से वर्षा लेती है। संगम युग पर हरेक आत्मा को बाप आकर मित्र बनाते हैं। आत्मा अपना मित्र बनती है। श्रीमत मिलती है तो समझती है हम बाप की मत पर ही चलेंगे, अपनी मत पर आधा कल्प चले। अब श्रीमत पर सदगति को पाना है, इसमें अपनी मत चल ना सके। बाप तो सिर्फ मत देते हैं, तुम देवता बनने आए हो ना, यहाँ अच्छे कर्म करेंगे तो दूसरे जन्म में भी अच्छा फल मिलेगा अमर लोक में। यह तो है ही मृत्यु लोक, यह राज भी तुम बच्चे ही जानते हो, सो भी नंबरवार। कोई की बुद्धि में अच्छी रीति धारणा होती है, कोई धारणा नहीं कर सकते, तो इसमें टीचर क्या कर सकते हैं? टीचर से कृपा व आशीर्वाद मांगेंगे क्या? टीचर तो पढ़ाकर अपने घर चले जाते हैं। स्कूल में पहले पहले खुदा की बंदगी आकर करते हैं, हे खुदा हमको पास कराना, तो फिर हम भोग लगाएंगे। टीचर को कभी नहीं कहेंगे कि आशीर्वाद करो। इस समय परमात्मा हमारा बाप भी है तो टीचर भी है। बाप की आशीर्वाद तो अंडरस्टूड है ही। बाप बच्चे को चाहते हैं बच्चा आए तो उसको धन दूं, तो यह आशीर्वाद हुई ना। यह एक कायदा है।
बच्चों को बाप से वर्षा मिलता है। अब तो तमो प्रधान ही होते जाते हैं, जैसा बाप वैसे बच्चे। दिन प्रतिदिन हर चीज तमो प्रधान होती जाती है, तत्व भी तमो प्रधान ही होते जाते हैं। यह है ही दुख धाम। चालीस हजार वर्ष अभी और आयु हो तो क्या हाल हो जाएगा। मनुष्यों की बुद्धि बिल्कुल ही तमो प्रधान हो गई है। अभी तुम बच्चों की बुद्धि में बाप के साथ योग रखने से रोशनी आ गई है। बाप कहते हैं जितना याद में रहेंगे उतना लाइट बढ़ती जाएगी। याद से आत्मा पवित्र बनती है, लाइट बढ़ती जाती है। याद ही नहीं करेंगे तो लाइट मिलेगी नहीं। याद से लाइट वृद्धि को पाएगी। याद नहीं किया और कोई विकर्म कर लिया तो लाइट कम हो जाएगी। तुम पुरुषार्थ करते हो सतो प्रधान बनने का, यह बड़ी समझने की बातें हैं। याद से ही तुम्हारी आत्मा पवित्र होती जाएगी। तुम लिख भी सकते हो, यह रचयिता और रचना का ज्ञान श्री कृष्ण दे नहीं सकते, वह तो है प्रारब्ध। यह भी लिख देना चाहिए कि चौरासीवें अंतिम जन्म में कृष्ण की आत्मा फिर से ज्ञान ले रही है, फिर फर्स्ट नंबर में जाते हैं। बाप ने यह भी समझाया है सतयुग में नौ लाख ही होंगे, फिर उनसे वृद्धि भी होगी ना। दास दासियां भी बहुत ही होंगे ना, जो पूरे चौरासी जन्म लेते हैं। चौरासी जन्म ही गिने जाते हैं। जो अच्छी रीति इम्तिहान पास करेंगे वह पहले पहले आएंगे। जितना देरी से जाएंगे तो मकान पुराना तो कहेंगे ना, नया मकान बनता है, फिर दिन प्रतिदिन आयु कम होती जाएगी। वहाँ तो सोने के महल बनते हैं, वह तो पुराने हो न सके। सोना तो सदैव चमकता ही होगा, फिर भी साफ जरूर करना पड़े। जेवर भी भल पक्के सोने के बनाओ तो भी आखिरी चमक तो कम होती है, फिर उनको पॉलिश चाहिए। तुम बच्चों को सदैव ये खुशी रहनी चाहिए कि हम नई दुनिया में जाते हैं। इस नरक में यह अंतिम जन्म है। इन आँखों से जो देखते हैं जानते हैं यह पुरानी दुनिया पुराना शरीर है। अभी हमको सतयुग नई दुनिया में नया शरीर लेना है। पांच तत्व भी नए होते हैं। ऐसे विचार सागर मंथन चलना चाहिए। यह पढ़ाई है ना, अंत तक तुम्हारी ये पढ़ाई चलेगी। पढ़ाई बंद हुई तो विनाश हो जाएगा। तो अपने को स्टूडेंट समझ इस खुशी में रहना चाहिए ना, हमको भगवान पढ़ाते हैं।
यह खुशी कोई कम थोड़े ही है, परंतु साथ साथ माया भी उल्टा काम करा लेती है। पाँच छः वर्ष पवित्र रहते, फिर माया गिरा देती। एक बार गिरे तो फिर वह अवस्था हो ना सके। हम गिरे हैं तो वह घृणा आती है। अभी तुम बच्चों को सारी स्मृति रखनी है। इस जन्म में जो पाप किए हैं, हर एक आत्मा को अपने जीवन का तो पता है ना। कोई मंद बुद्धि, कोई विशाल बुद्धि होते हैं। छोटेपन की हिस्ट्री तो याद रहती है ना। यह बाबा भी छोटेपन की हिस्ट्री सुनाते हैं। बाबा को वे मकान आदि भी याद हैं, परंतु अभी तो वहाँ भी सब नए मकान बन गए होंगे। छः वर्ष से लेकर अपनी जीवन कहानी याद रहती है। अगर भूल गया तो डल बुद्धि कहेंगे। बाप कहते हैं अपनी जीवन कहानी लिखो। लाइफ की बात है ना, मालूम पड़ता है लाइफ में कितने चमत्कार थे। गांधी, नेहरू आदि के कितने बड़े बड़े वॉल्यूम्स बनाते हैं। लाइफ तो वास्तव में तुम्हारी बहुत वैल्यूबल है। वंडरफुल लाइफ यह है, यह है मोस्ट वैल्यूबल अमूल्य जीवन। इनका मूल्य कथन नहीं किया जा सकता। इस समय तुम ही सर्विस करते हो, यह लक्ष्मी नारायण कुछ भी सर्विस नहीं करते। तुम्हारी लाइफ बहुत वैल्यूबल है, जबकि औरों का भी ऐसा जीवन बनाने की सर्विस करते हो। जो अच्छी सर्विस करते हैं वह गायन लायक होते हैं। वैष्णो देवी का भी मंदिर है ना। अभी तुम सच्चे सच्चे वैष्णो बनते हो। वैष्णो माना जो पवित्र हैं। अभी तुम्हारा खान पान भी वैष्णो है, तुम्हारा खान पान भी वैष्णव है। पहले नंबर के विकार में तो तुम वैष्णव पवित्र हो ही। जगत अम्बा के ये सब बच्चे ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं ना, ब्रह्मा और सरस्वती, बाकी बच्चे हैं उनकी संतान। नंबरवार देवियां भी हैं जिनकी पूजा होती है। बाकी इतनी भुजाएं आदि दी हैं, वे सब हैं फालतू। तुम बहुतों को आप समान बनाते हो तो भुजाएं दे दी हैं। ब्रह्मा को भी सौ भुजा वाला, हजार भुजा वाला दिखाते हैं। ये सब भक्ति मार्ग की बातें हैं। तुमको फिर बाप कहते हैं दैवी गुण भी धारण करने हैं। किसको भी दुख ना दो, किसको उल्टा सुल्टा रास्ता बताए सत्यानाश ना करो। एक ही मुख्य बात समझानी चाहिए कि बाप और वर्षे को याद करो। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग।
धारणा के लिए मुख्य सार, पहली पॉइंट, गायन व पूजन योग्य बनने के लिए पक्का वैष्णव बनना है। खान पान की शुद्धि के साथ साथ पवित्र रहना है। इस वैल्यूबल जीवन में सर्विस कर बहुतों का जीवन श्रेष्ठ बनाना है। दूसरी पॉइंट है, बाप के साथ ऐसा योग रखना है जो आत्मा की लाइट बढ़ती जाए। कोई भी विकर्म कर लाइट कम नहीं करना है, अपने साथ मित्रता करनी है। वरदान, देह अभिमान के रॉयल रूप को भी समाप्त करने वाले साक्षी और दृष्टा भव। देह अभिमान के रॉयल रूप को भी समाप्त करने वाले साक्षी और दृष्टा भव। दूसरों की बातों को रिगार्ड ना देना, कट कर देना, यह भी देह अभिमान का रॉयल रूप है, जो अपना व दूसरों का अपमान कराता है, क्योंकि जो कट करता है उसे अभिमान आता है और जिसकी बात को कट करता है उसे अपमान लगता है। इसलिए साक्षी दृष्टा के वरदान को स्मृति में रख ड्रामा की ढाल और ड्रामा के पट्टे पर हर कर्म और संकल्प करते हुए मैपन के इस रॉयल रूप को भी समाप्त कर हर एक की बात को सम्मान दो, स्नेह दो, तो वह सदा के लिए सहयोगी हो जाएगा। स्लोगन, परमात्म श्रीमत रूपी जल के आधार से कर्म रूपी बीज को शक्तिशाली बनाओ। परमात्म श्रीमत रूपी जल के आधार से कर्म रूपी बीज को शक्तिशाली बनाओ। अच्छा।